नमस्ते, मैं हूं Payal Rohatgi. मेरा ये वीडियो है भारतीय मुसलमानों के लिए। मैं जानना चाहती हूं कि भारत के मुसलमान ब्रेन वॉश हो चुके हैं कि उनकी सोच रेडिकल हो चुकी है। उदाहरण ये है क्योंकि जब भारत फ्रांस को सपोर्ट करता है तो भारतीय मुसलमान टर्की और पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं। जब भारत अमेरिका को सपोर्ट करता है तो भारतीय मुसलमान चाइना को सपोर्ट करते हैं। जब इंडिया इजराइल को सपोर्ट करता है तो भारतीय मुसलमान पैलेस्टाइन को सपोर्ट करते हैं। जब इंडिया सीएए कानून लाता है और एनआरसी के ऊपर चर्चा जाता है तब भारतीय मुसलमान प्रोटेस्ट करते हैं और शाहीन बाग का ड्रामा करते हैं। ये सब मैं आप लोगों के सामने इसलिए रख रही हूं क्योंकि एज अ भारतीय नागरिक मुझे ऐसे भारतीय मुसलमानों से प्रॉब्लम है जो अगर ब्रेन वॉश हो चुके हैं तो उन्हें सही हो जाना चाहिए और अगर वो रेडिकलाइज हो चुके हैं तो उन्हें सजा मिलनी चाहिए। क्योंकि बॉम्बे के अंदर फ्रेंच प्रेसिडेंट मैक्रॉन के पोस्टर्स जमीन पर लगा दिए गए हैं, रोड्स पर लगा दिए गए हैं, so that his face can be trampled by vehicles. Mumbai यानी महाराष्ट्र सरकार, महाराष्ट्र सरकार यानी उद्धव सरकार के राज के अंदर ऐसा हो रहा है। तो जब भारत सरकार फ्रांस के साथ खड़ी है तो महाराष्ट्र के अंदर ये प्रोटेस्ट क्यों हो रहा है मैक्रॉन के खिलाफ? तो ये मैं ऑब्वियसली महाराष्ट्र के जो चीफ मिनिस्टर है उद्धव ठाकरे जी से भी सवाल रखूंगी कि आपको देखना चाहिए कि आपके राज्य के अंदर महाराष्ट्र में ऐसी सोच क्यों पनप रही है, ऐसी रेडिकलाइजेशन सोच क्यों पनप रही है, क्योंकि आप ही कम्युनलिज्म के खिलाफ थे जब तबलीगी जमात का association with corona virus public domain में रखा गया। तो ये मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि आज तक मैंने कभी भी कोई भारतीय मुसलमानों को हफीज सैयद के खिलाफ प्रोटेस्ट करते हुए नहीं देखा। मैंने आज तक कोई भी भारतीय मुसलमान को सईद सलाउद्दीन के खिलाफ प्रोटेस्ट करते हुए नहीं देखा, जबकि पठानकोट, उरी, पुलवामा, इन सब अटैक्स के अंदर भारतीय जवानों की मौत हुई है। तो क्या भारतीय मुसलमानों के लिए इंसानियत का कोई you know दर्जा नहीं है? उनके लिए उनका धर्म इंसानियत से बड़ा है? मैं सिर्फ जानना चाहती हूं क्यों, क्योंकि फ्रांस के अंदर बिहेडिंग हुई है और ये बिहेडिंग रेडिकल सोच की वजह से हुई है और जो भी भारतीय मुसलमान इस बिहेडिंग को सपोर्ट करता है वो मेरे लिए एक रेडिकल है। नमस्ते, जय हिंद।